नमस्कार, Battle Of Bengal में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। बंगाल का सियासी संग्राम एक नया मोड़ लेता जा रहा है। ममता सरकार ने Shubhendu Adhikari के पिता Shishir Adhikari को DSDA के चेयरमैन पद से हटा दिया है। उधर ममता ने BJP पर निशाना साधते हुए कहा है कि अगर BJP चुनाव हार जाती है तो उसके कार्यकर्ता Donald Trump के समर्थकों की तरह बिहेव करेंगे। उधर टीएमसी सांसद का कहना है कि बंगाल की हर सीट पर दीदी ही उम्मीदवार हैं। इन्हीं सब विषयों पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के न्यूज एडिटर राजीव जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
राजीव जी, जिस तरीके से ममता सरकार ने Shubhendu Adhikari के पिता की तरफ एक्शन लिया है, ये क्या दिखाता है?
ये दिखाता है कि अब अधिकारी परिवार पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा हो गया है। अधिकारी परिवार का एक एक लोग, जैसे पहले Shubhendu Adhikari ने टीएमसी से नाता तोड़ा और फिर भारतीय जनता पार्टी में आए, उसके बाद ये माना जा रहा था कि उनके पिता Shishir Adhikari, जो उस समय तक चुप्पी साधे हुए थे, ज्यादा बोल नहीं रहे थे, टीएमसी के साथ परोक्ष रूप से भी खड़े रहेंगे।
जी
लेकिन धीरे धीरे स्थितियां बदलती गई और Mamta Banerjee को लगने लगा कि मिदनापुर का पूरा क्षेत्र उनके हाथों से फिसलता जा रहा है।
जी।
और ऐसे ही अधिकारी परिवार को जो दूसरे मेंबर हैं, जो पॉलिटिशियन हैं, जैसे Shubhendu Adhikari के पिता Shishir Adhikari खुद भी सांसद हैं, उनके एक भाई सौमेंदु अधिकारी को पहले ही चेयरमैन के पद से हटा दिया गया है जो, जो नगरपालिका में थे, और उसके बाद उनके दूसरे जो परिवार के सदस्य हैं जो पॉलिटिकल पोस्ट रखे हुए हैं वहां पर, तो उन लोगों को भी अब Mamta Banerjee से अलग होने के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि धीरे-धीरे Mamta Banerjee अधिकारी परिवार से अधिकार छीनने में लगी है कि कम से कम अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ ये खड़े होंगे और उनके पास अधिकार जो होंगे उसका फायदा मिल सकता है।
जी।
तो अब उनको लगभग उन्होंने तय कर लिया है कि Shubhendu Adhikari के साथ उनके पिता, उनके भाई, उनके बहनोई, जितने लोग हैं जो पॉलिटिक, पॉलिटिशियन हैं और टीएमसी में भी अलग-अलग पोस्ट होल्ड कर रहे हैं, उनको धीरे-धीरे बाहर निकाला जाए, क्योंकि मिदनापुर का पूरा क्षेत्र और लगभग 40 से 50 विधानसभा सीट Mamta Banerjee की पार्टी के हाथों से फिसल गया है और टीएमसी को ये लगने लगा है।
जी।
Mamta Banerjee पूरी रणनीति तैयार कर रही है उन क्षेत्रों के लिए, प्रशांत किशोर उनको सलाह दे रहे हैं स्ट्रेटजी बनाने के लिए, लेकिन वास्तविकता कुछ और है और टीएमसी को अब भारतीय जनता पार्टी के साथ-साथ वाम और कांग्रेस के बीच के गठबंधन का भी डर लगने लगा है, क्योंकि वो जो वोट बिखर रहा है, भारतीय जनता पार्टी के जो विरोधी वोट हैं, वो वोट जो बिखर रहे हैं, उससे टीएमसी को इस बात का मतलब एक तरह से ध्यान होने लगा है, समझने लगे हैं Mamta Banerjee कि अब हमको एक कड़ा फैसला लेना पड़ेगा।
जी।
और शिशिर अधिकारी वो अगली कड़ी है, उसके बाद कई और फैसले अधिकारी परिवार के खिलाफ लेंगी। जैसे Shubhendu Adhikari के काफिले पर पहले हमला किया गया, उनको डराने की कोशिश की गई, लेकिन नंदीग्राम में जब उन्होंने उनको चुनौती दी तो उसके बाद Mamta Banerjee पीछे हट गई।
जी।
Mamta Banerjee को लग रहा था कि Shubhendu Adhikari के क्षेत्र में जाकर अगर हम उन्हें चुनौती देने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि उनकी घोर बेइज्जती हो जाए, उनके सभा में लोग न पहुंचे और जो बड़े नेता हैं टीएमसी के वो भी उनसे दूरी बना लें।
जी। जी।
तो इसके कारण पहले Shubhendu Adhikari को टारगेट किया, फिर उसके बाद शिशिर अधिकारी को किया, सौमेंदु अधिकारी को किया। अब इसी तरह से अधिकारी परिवार के हाथों से धीरे-धीरे वो छीन लेंगी पावर। लेकिन बात पावर किसके पास है डेमोक्रेसी में? सत्ता में बैठी हुई Mamta Banerjee के पास या Mamta Banerjee को कुर्सी से हटाने वाली जनता के पास? डेमोक्रेसी में पावर सत्ता में बैठे हुए लोगों के पास नहीं होता है, बल्कि उन लोगों के पास होता है जिनके पास वोट देने का अधिकार है।
जी।
अब अधिकारी परिवार का वहां के लोगों के बीच जो पैठ है, लोगों का उन परिवार के ऊपर जो विश्वास है, जिसके कारण उस परिवार के चार चार पांच पांच लोग राजनीति में इतने अहम पदों पर हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, मंत्री रह चुके हैं। अब वो लोगों का जो पॉपुलैरिटी है, लोगों का जो उनको साथ मिला हुआ है, उसको Mamta Banerjee कैसे छीन पाएंगी? वहां पर तो उनका कोई अधिकार नहीं है और वो इसीलिए उनसे वो अधिकार छीन रही हैं जो उनके पास छीनने का अधिकार है, और इसीलिए उन्होंने डीएसईएस के पद से उनको हटाया और आगे भी वो इस तरह के छोटे-मोटे काम करती रहेंगी।
जी। जी राजीव जी, भड़काऊ बयान देने से बाज नहीं आ रही है ममता। जिस तरीके से पहले भी अगर देखा जाए तो उनकी एक मंत्री की किरकिरी हो चुकी है सीता, सीता पर कमेंट को लेकर, और अब Mamta Banerjee ये कह रही हैं कि अगर BJP चुनाव हार जाती है तो उसके जो समर्थक हैं वो भी वैसा ही बर्ताव करेंगे जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप के समर्थकों ने किया।
हम्म, बिल्कुल। और Mamta Banerjee ने जो ये बयान दिया है उसके पीछे की पूरी मानसिकता को समझना पड़ेगा।
जी।
Mamta Banerjee अभी चुनाव की तैयारी में लगी हुई है, वो वहां मुख्यमंत्री है और ये जो ट्रंप के समर्थकों के साथ तुलना करने की बात है वो 2014 से भारतीय जनता पार्टी के लिए चल रहा है।
जी।
जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे उसके बाद से उनके ऊपर आरोप लगाया जाने लगा तानाशाह का, कि वो तानाशाह है, डेमोक्रेसी के लिए खतरा है, लोकतंत्र को मिटा कर रख देंगे। उस समय ये एक पैदा करने की कोशिश की गई समाज के अंदर, डर का माहौल बनाया गया कि नरेंद्र मोदी अगर बार-बार अगर जीत के नहीं आएंगे और उनको अगर जीतने नहीं दिया जाएगा, लोग उनके खिलाफ वोट करेंगे, तो ऐसे स्थिति में यहाँ पर जो स्थितियां हैं बदल जाएगी, अराजकता का माहौल आएगा और जबरदस्ती सत्ता पर एक काबिज हो जाएंगे। लेकिन लोगों को ये धीरे-धीरे तब समझ में आने लगा जब 2014 के बाद लोकसभा चुनाव खत्म हुआ और कई राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए। कुछ राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई और कुछ राज्यों में दूसरी पार्टियों की भी जीत हुई। मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनी, राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनी, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी और ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी ने खुशी-खुशी एक शालीन तरीके से अपनी हार को स्वीकार कर लिया।
जी।
तब इन लोगों के मुंह पे ताला लगने लगा। उसके बाद 2019 के चुनाव हुए, उसमें भारतीय जनता पार्टी को और बड़ी जीत मिली। अब पश्चिम बंगाल में चुनाव होने वाला है और Mamta Banerjee के पास मुद्दों की कमी हो गई है।
जी।
उनके पास अब कोई मुद्दा रहा नहीं। डेवलपमेंट के मुद्दे पर वो पूरी तरह से पिछड़ गई हैं। कहां भी अगर देखा जाए तो पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी ने डेवलपमेंट को एक आधार बनाया था। दूसरी बात, करप्शन को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने एक मुद्दा बनाया जिसमें Mamta Banerjee पूरी तरह से घिरी हुई थी। करप्शन के चार्जेज उनके कई मंत्रियों पर लगे हुए हैं। यहां तक कि उन्हीं के पार्टी के कुछ नेताओं ने भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाना शुरू कर दिया।
जी।
हाल में वैशाली डालमिया ने ये बता दिया कि टीएमसी की दुर्गति का सबसे बड़ा कारण Mamta Banerjee सरकार के भ्रष्टाचार है।
बिल्कुल।
उनके सरकार के समय में न केवल Mamta Banerjee के मंत्री विधायक, यहां तक कि टीएमसी के जो नीचे स्तर के नेता हैं वो भी भ्रष्टाचार में पूरी तरह से लीन हैं।
जी।
तो ऐसे स्थिति में Mamta Banerjee के पास क्या मुद्दा बचा? न वो डेवलपमेंट के आधार पर भारतीय जनता पार्टी के चुनौतियों का सामना कर सकती है, सुशासन वहां है नहीं, पॉलिटिकल स्थिति ऐसी हो गई है कि वो केरल के बाद पहला ऐसा राज्य बना जहां इतना ज्यादा पॉलिटिकल मर्डर हुआ। लगातार किसी न किसी नेता कार्यकर्ता के हत्या की जा रही है और यहां तक कि भारतीय जनता पार्टी के 110 से ज्यादा नेताओं और कार्यकर्ताओं की 3 साल के अंदर हत्या कर दी जा चुकी है।
जी। जी।
तो ऐसी स्थिति में Mamta Banerjee अब एक नया दांव चल रही है और वो दांव है डर दिखाने वाली। लेकिन ये डर तो उसी तरह का है कि अगर भारतीय जनता पार्टी की यहां हार होती है तो ट्रंप वाली स्थिति होगी, यानी कि वो खुद ही अपील कर रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी को यहां जिता दो, भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार बना दो, अगर ऐसा हुआ तो ये होगा।
जी। जी।
जबकि सत्ता में बैठे हुए मुख्यमंत्री को इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए और वो सिर्फ और सिर्फ डर का माहौल पैदा करने के लिए ये बातें कर रही हैं।
ये जिस तरीके से नुसरत जहां ने ये कहा है कि जो बंगाल की हर सीट है उस पर उम्मीदवार सिर्फ दीदी है, ये किस ओर इशारा करता है?
नुसरत जहां ने स्पष्ट रूप से कह दिया कि अब दीदी के अलावा वहां किसी और नेता की पॉपुलैरिटी है नहीं, खुद से जीतने के लिए इतना पॉपुलर नहीं है कि अपने विधानसभा क्षेत्र में भी वो जीत सके।
बिल्कुल। जी।
अब नुसरत जहां का इशारा करता है, ये जो कहने का मतलब यही है कि वहां पर दो सौ चौरानवे सीटों पर कैंडिडेट Mamta Banerjee होंगी, यानी हर जगह पर Mamta Banerjee के नाम पर चुनाव लड़ा जाएगा।
जी।
और Mamta Banerjee खुद ही अपने नाम पर चुनाव लड़ने की स्थिति में नहीं है। वो चाह रही हैं कि उनका जो चुनाव हो वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हो। वो अपने नाम पर चुनाव नहीं लड़ रही हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के विरोध के नाम पर चुनाव लड़ रही हैं। वो सिर्फ इस बात का डर दिखाना चाहती हैं कि भारतीय जनता पार्टी सरकार में आई तो मुसलमानों के साथ दिक्कत होगी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो एनआरसी लागू होगा, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो सीएए को फिर से इंप्लीमेंट वहां भी तेजी से किया जाएगा।
जी।
ये डर का माहौल बनाना है, यानी कि किसी को रोकने से हमें आना जरूरी है। अगर रोकने की राजनीति है तो वो खुद ही अपने चेहरे से डर गई है। उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि हमारा उनका जो चेहरा है वो वोट दिला सकता है या नहीं। और नुसरत जहां ये बात जो कह रही हैं वो इसी तरफ इशारा करता है कि अगर भारतीय जनता पार्टी वहां पर अलग-अलग कैंडिडेट, अलग-अलग प्रतिनिधि बना रही है तो टीएमसी को इस बात का डर सताने लगा है कि उनके दो सौ चौरानवे सीटों के लिए उम्मीदवार मिलेंगे कि नहीं।
जी।
अभी तो टीएमसी में जिस तरह से भगदड़ मचा हुआ है उससे तो यही लगता है कि चुनाव आते आते उनको कैंडिडेट ढूंढना पड़ेगा और ऐसा हो जाएगा कि कुछ समय के बाद एक विधानसभा क्षेत्र में ढूंढ ढूंढ के भी उनको कैंडिडेट नहीं मिलेगा।
बिल्कुल।
तो ऐसी स्थिति पश्चिम बंगाल में है और Mamta Banerjee के लिए ये एक संकेत है कि अभी से ही वो इस चीज़ के लिए तैयार हो जाएं कि चुनाव में वो हारेंगी और उसके लिए मानसिक रूप से तैयारी कर लें, नहीं तो अचानक अगर Mamta Banerjee के साथ ऐसा हुआ तो उनका दिमागी संतुलन भी बिगड़ सकता है।
जी बिल्कुल। और जिस तरीके से BJP बंगाल के चुनावी मैदान में हर जगह जय श्री राम के नारे के साथ उतर रही है, उन्हें काफी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, तो Keshav Prasad Maurya ने भी अब कहा है कि टीएमसी से मुक्ति का मंत्र है जय श्री राम।
वो तो बोलने का मतलब है, और Keshav Prasad Maurya ने क्या बोला है कि टीएमसी से मुक्ति का मंत्र है जय श्री राम, क्योंकि पिछले दिनों देख रहे होंगे कि मुस्लिम तुष्टिकरण के कारण टीएमसी के कई लोग हिंदू भावनाओं को ठेस पहुंचाने में लगे हैं। उनको सबसे ज़्यादा डर इसी बात का लगा है कि मुस्लिम वोट बिखर रहे हैं पश्चिम बंगाल में, अलग-अलग गठबंधन की तरफ चले जा रहे हैं। और दूसरी तरफ जैसे ही ओवैसी की एंट्री हुई तो उसके बाद स्थितियां और बदल गई है।
जी।
उनको समझ में आने लगा है कि असदुद्दीन ओवैसी वहां पर छोटी पार्टियों के साथ गठबंधन बनाएंगे, उनके साथ कुछ और मुस्लिम लीडर आएंगे और ऐसी स्थिति में ओवैसी भी मुस्लिम वोट काटेंगे, लेफ्ट और कांग्रेस का गठबंधन में मुस्लिम वोट काटेगा। तो मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति अपनाना जरूरी है और ऐसे में वो कभी-कभी बीच-बीच में हिंदू देवी देवताओं का अपमान कर दें या हिंदू भावनाओं के साथ खिलवाड़ करें ताकि मुसलमान खुश हो सके।
जी। बिल्कुल।
तो Keshav Prasad Maurya के कहने का मतलब यही है कि हिंदुत्व का जो लहर है वो Mamta Banerjee के नाव को डुबो के रख दे।
और जिस तरीके से गजेंद्र सिंह शेखावत ने वहां पर जनसंपर्क अभियान चलाया, तो उनका भी कहना है कि जिस तरीके से उन्हें अच्छा रिस्पांस मिला, वो कह रहे हैं कि अब जो है BJP को रोकना मुश्किल हो जाएगा Mamta Banerjee के लिए।
वो तो अब भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं तो भारतीय जनता पार्टी का तो ये मानना ही होगा और वो स्थिति ग्राउंड पर जाकर पता चलता है।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी की स्थिति मजबूत कुछ एक दो दिन में नहीं हुई है।
जी।
2014 के चुनाव के बाद ही भारतीय जनता पार्टी ने पश्चिम बंगाल पर अपना काम शुरू कर दिया था और उसके बाद वो अमित शाह ने वहां की रणनीति बनाई, लगातार पश्चिम बंगाल दौरे पर जाते रहे, क्योंकि अब एक वैसा राज्य है नॉर्थ ईस्ट से लेकर नॉर्थ इंडिया तक, पूर्वी क्षेत्र में बंगाल और उड़ीसा दो ऐसे राज्य हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी को संघर्ष करना पड़ रहा है और वो उनका संघर्ष खत्म होने वाला है पश्चिम बंगाल में इस बार।
जी।
उड़ीसा में तो अभी टाइम है, लेकिन पश्चिम बंगाल में ये संघर्ष खत्म होगा, जिसके लिए करीब सात आठ साल से तैयारी चल रही थी और वो मुकम्मल होने वाली है।
जी।
तो इसलिए जो रिस्पांस भाजपा को मिल रहा है वो पश्चिम बंगाल में टीएमसी के नेताओं और खासकर Mamta Banerjee की उस बौखलाहट को से दिखाई पड़ जाता है। पश्चिम बंगाल में जिस तरह से बार-बार Mamta Banerjee और उसके कई सांसद, अभी कल्याण बनर्जी ने जिस तरह की भाषा का उपयोग किया, उसके बाद नुसरत जहां ने जो बात बोली है, तो ये जो बौखलाहट उनकी है वो इस ओर इशारा करता है कि वास्तव में भारतीय जनता पार्टी वहां पर मजबूत हो रही है और भाजपा इस बार टीएमसी को उखाड़ फेंकेगी।
जी। राजीव जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो ऐसा लग रहा है यहाँ पर कि Mamta Banerjee के पास जनता को बताने के लिए कुछ भी नहीं बचा है, इसलिए उन्होंने लोगों को इमोशनली ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया है।
धन्यवाद।
वो कह रही हैं कि आपके लिए जीऊंगी, आपके लिए मरूंगी, आपके लिए ही काम करूंगी। इसके साथ साथ जिस तरीके से एक दिन पहले जयप्रकाश मजूमदार, जो कि BJP के उपाध्यक्ष हैं वहां पर बंगाल के अंदर, उन्होंने कहा था कि बंगाल में टीएमसी के पास दो सौ चौरानवे सीटों के लिए भी उम्मीदवार नहीं बचेंगे, उसी पर मुहर लगा दी है टीएमसी सांसद नुसरत जहां ने ये कहकर कि बंगाल की हर सीट पर उम्मीदवार दीदी ही होंगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।